मेरठ नगर निगम के 90 वार्डों में प्रत्याशी चयन BJP के लिए कहीं ना कहीं एक परेशानी का सबब बना हुआ है। पहले तस्वीरें देख लीजिए कि कितनी बड़ी यहाँ पर जो पार्षद पद के दावेदार हैं, जो उम्मीदवार हैं, किस तरीके से मेरठ के क्षेत्रीय कार्यालय पर यहाँ भीड़ लगी हुई है और सुबह से यही स्थिति है। जितना सोचा जा रहा था उससे ज़्यादा दावेदार यहाँ पर पहुंचे हैं। सबका अपना अपना दावा है। जो तमाम विधानसभाएं शहरी क्षेत्र में लग रही हैं उनके जो तमाम नेता हैं उनको बुलाकर यहाँ पर मंथन किया जा रहा है। किधर भी आप देख लीजिए, सुबह से कुछ लोग यहाँ इसी तरीके से आ रहे हैं, जा रहे हैं, जिन लोगों के यहाँ पर इंटरव्यू हो चुके हैं और जो बाकी लोग हैं वो अपने इंतज़ार में खड़े हैं कि उनका नंबर कब आएगा। लेकिन ये देखिए किस तरीके से BJP के क्षेत्रीय कार्यालय पर सुबह से इसी तरीके से यहाँ पर जो उम्मीदवार हैं, पार्षद पद के उम्मीदवार हैं, उनका यहाँ पर देखिए किस तरीके से यहाँ भीड़ उमड़ी हुई है। और ये देखिए स्क्रीनिंग कमेटी है और यहाँ स्क्रीनिंग कमेटी के सामने ये तमाम जो पार्षद पद के दावेदार हैं वो यहाँ पर आ रहे हैं। सांसद राजेंद्र अग्रवाल जी हैं, महानगर अध्यक्ष मुकेश सिंघल जी हैं, एमएलसी धर्मेंद्र भारद्वाज हैं और भी तमाम जो नेता हैं यहाँ बैठे हैं और पूरा मंथन ये किया जा रहा है कि चाहे जैसे भी हो, देखिए मेरठ नगर निगम में मेयर सबसे बड़ा पद एक तरीके से माना जाता है, लेकिन मेयर बोर्ड के अधीन होता है और बोर्ड में जितने ज्यादा पार्षद होंगे, जितना बोर्ड मजबूत होगा, उसी के हिसाब से जो अलग अलग प्रस्ताव हैं वो प्रस्ताव पास होते हैं, कोई खींचतान नहीं होती है। और शायद इसीलिए जो तमाम ये मंथन है सुबह से इसी तरीके से चल रहा है। आ, कितने लोग यहाँ पर दावा किया है ये सबसे पहले हम सांसद राजेंद्र अग्रवाल जी हैं उनसे बात कर लेते हैं, महानगर अध्यक्ष मुकेश सिंघल जी उनसे बात कर लेते हैं। मुकेश जी, देख रहे हैं कि कार्यालय पर तो ऐसी भीड़ है कि आ, शायद उम्मीद भी नहीं थी और सुबह से ये लंबी लंबी कतारें लगी हैं।
ये भारतीय जनता पार्टी के प्रति जो जनता में उत्साह है उसी को देखते हुए उम्मीदवार सोचता है कि अगर भारतीय जनता पार्टी सिंबल मुझे मिल गया मैं जीत जाऊंगा, नेता बन जाऊंगा।
अच्छा, कितने दावेदार हैं नब्बे वार्डों में?
नब्बे वार्ड में 600 कार्यकर्ता हमारे पास उम्मीद प्रत्याशी रूप में हमारे पास संपर्क कर चुके हैं हमसे।
हाँ हाँ, तो कहीं ना कहीं एक चुनौती तो है कि 600 लोगों में से 90 लोग।
जी, चुनौती हमारे सब जितने उन्होंने आवेदन कराया बढ़िया कार्यकर्ता उनमें से सर्वोच्च निकाल के जनता के बीच में जाएंगे, नेता बन के आएंगे, निश्चित होने जा रहा है।
अच्छा, कुछ मुस्लिम लोग भी हैं जिन्होंने दावा किया है कि मुस्लिम समाज से?
बिल्कुल, काफी मात्रा में मुस्लिम समाज बढ़ चढ़ के हिस्सा ले रहा है और मुस्लिम समाज से भी हमारा प्रयास है हर वार्ड से हम प्रत्याशी लाए, भारतीय जनता पार्टी नेता बनाए।
अच्छा, कुछ वार्ड ऐसे हैं चूंकि मुस्लिम वार्ड है वहां प्रत्याशी उतारेंगे आप?
बिल्कुल उतारे, नाइन्टी नाइन परसेंट वार्डों में प्रत्याशी उतारेंगे हम जो ऐसा होने जा रहा है।
अच्छा, कुछ और पार्टियों उनमें सेंध लगा ली है, सुनने में आ रहा है कुछ लोग ऐसे हैं कि जो और पार्टियों के आपके संपर्क में हैं।
सेंध नहीं लगाई, नेता जो और पार्टियों के वह हमसे संपर्क करके खुद पार्टी में आना चाह रहे हैं, आने जा रहे हैं, बहुत जल्दी आपको सूचना मिलने जा रही है।
अच्छा, कुछ लोग आने जाने हैं, तो कोई बड़े नाम है या पार्षद तक ही है?
बिल्कुल बिल्कुल, बड़े नाम, बड़े नाम, जिले से भी ऊपर के नाम आएंगे हमारे पास।
अच्छा अच्छा, जिले से ऊपर के नाम है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, संपर्क है, लगातार संपर्क में है।
अच्छा, संपर्क हो गया है उनसे। अच्छा, और जैसे आप लोगों के यहाँ पर है कि कई लोग ऐसे उन्हें टिकट नहीं मिला तो वो भी तो जा सकते हैं,
हाँ ना ना ना, ऐसा नहीं। भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता पार्टी के प्रति, देश के प्रति समर्पित कार्यकर्ता है। एक दो दिन की नाराजगी होती है, तीसरे दिन यहीं मिलेगा। हाँ, निश्चित निश्चित।
यही मिलेगा। अच्छा अच्छा, यही मिलेगा। सांसद राजेंद्र अग्रवाल जी हैं, उनसे भी बात कर लेता हूँ। सांसद जी, आपकी मुस्कुराहट क्या कह रही है, बस ये बता दीजिए, आप देख रहे हैं।
नहीं, कार्यकर्ताओं की पार्टी है, कार्यकर्ता के नाते ही प्रत्याशियों ने यहाँ पर अपना प्रस्ताव रखा है, बहुत सघनता के साथ विचार हो रहा है। आपने ध्यान में आया होगा आपके कि मंडल स्तर से उसकी पूरी स्क्रीनिंग करके यहाँ तक नाम आए हैं। तो जैसा अध्यक्ष जी ने भी कहा, हम उसमें से कुछ नामों की संस्तुति भेजेंगे, फिर वो उनमें से जो भी तय होगा उस व्यक्ति को चुनाव चिन्ह दिया जाएगा। और सभी कार्यकर्ता, क्योंकि सब कार्यकर्ता हैं, ऐसी भीड़ नहीं है, कार्यकर्ता सब हैं, इसलिए निश्चित रूप से सब लोग लगेंगे और बोर्ड के अंदर भी हम एक बहुत बड़ा बहुमत प्राप्त करके विजयी होंगे।
विजयी होंगे। लेकिन सांसद जी, एक टेंशन तो है ही कहीं ना कहीं, बाहर जो दावेदार हैं उनके माथे पर टेंशन, और यहाँ इतनी बड़ी स्क्रीनिंग कमेटी बैठी है वो भी टेंशन में है कि इसका ना काट दें, इसका ना काट दें टिकट।
नहीं नहीं, मेरे ख्याल से टेंशन नहीं है, लेकिन हाँ, जब सोचते हैं तो विभिन्न पहलुओं पर विचार होता है। हो सकता है किसी की ज़्यादा ज़्यादा इच्छा हो टिकट प्राप्त करने की, उसको हल्का सा टेंशन हो, उसको भी समझा लेंगे। जैसा मैंने कहा, सब कार्यकर्ता हैं, थोड़ा बहुत रूठ तो हो सकता है, वो शाम तक मन जाएगा, नाराज कोई नहीं होगा।
नहीं, एक पूरे शहर में ये चर्चा चल रही है कि बीजेपी एक धमाका करने जा रही है, कुछ लोग दूसरी पार्टियों के बड़े नेता हैं वो बीजेपी में शामिल हो जाएंगे और जल्दी ये बड़ा धमाका होगा, तो क्या है, थोड़ा सा नाम मत बताइए, लेकिन
बड़ी संख्या में लोगों ने संपर्क किया है, बहुत पहले से संपर्क कर रहे हैं और उचित समय क्योंकि यही है, ऐसा समझता हूँ कि अध्यक्ष जी इसकी योजना बनाएंगे, क्षेत्र अध्यक्ष जी के साथ बैठ करके हो सकता है इस सप्ताह के अंदर ही हम जो है ऐसे सब जो महानुभाव हैं जो पार्टी के अंदर आना चाहते हैं दूसरे दलों से, उनको हम शामिल कराएंगे और जिसको आप धमाका कह रहे हो धमाका हो जाएगा।
धमाका हो जाएगा। लेकिन सांसद जी ये तो है कि और पार्टी के लोग तो पार्टी में आ जाते हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे रूठ जाते हैं वो फिर दूसरे दरवाजे पे चले जाते हैं।
नहीं, ऐसा बहुत कम होता है भारतीय जनता पार्टी में, क्योंकि कार्यकर्ता ही प्रत्याशिता करते हैं, इसलिए ऐसा कम होता है। एक उनका अपना संस्कार होता है वर्षों का, और हम भी इस बात का हमको महत्व देते हैं कि जो कार्यकर्ता नहीं है उसकी दावेदारी को ज़्यादा विचार न किया जाए। तो इसलिए हमारे यहाँ ऐसा नहीं होता, हम मनाएंगे। और मैं जैसा मैंने कहा कि रूठता तो है, उतना अधिकार भी है उसका, लेकिन शाम तक मन भी जाता है, नाराज कोई नहीं होता, क्योंकि सब भारतीय जनता पार्टी के विचार से जुड़े हुए हमारे कार्यकर्ता है, उन्हीं के आधार पर पार्टी चल रही है, वो हमारी पार्टी के प्राण हैं, तो इसलिए कोई ऐसी बात नहीं होगी।
सांसद जी वैसे क्या लग रहा है, मुकाबला किससे आप मान के चल रहे हैं, चाहे पार्षदों की वो हो चाहे मेयर की हो, इस बार ये होगा?
अभी तो कुछ स्पष्ट नहीं है, और जहाँ तक मेरा ख्याल है जो हमारा काम है केंद्र में, प्रदेश में या नगर निगमों के अंदर, भले हम यहाँ पर पिछली बार यशस्वी नहीं हो पाए थे, परंतु हमारे पार्षदों का जो काम है वो इतना बड़ा काम है कि मुझे नहीं लगता कि बहुत अधिक मुकाबला वैसा होगा। लेकिन हाँ, जो भी होगा, लोकतंत्र है, जो लोग इच्छुक होंगे चुनाव लड़ने के लड़ेंगे, लेकिन हम अपने कार्य के दम पर, कार्यकर्ताओं के दम पर जीतेंगे।
अच्छा, एक आखिरी सवाल मेरा आपसे ये है कि महापौर के चयन को लेकर भी बड़ी माथापच्ची हुई कि तीन नाम आ जाएं, लेकिन वो तीन नाम नहीं आए, हर बार बहुत सारे नाम आते रहे, तो क्या?
नहीं, देखिए, माथा पच्ची इसको नहीं कहेंगे, वैसे विचार विमर्श कहूँगा ही। पहले जैसे सब नामों पर विचार हुआ, फिर जो है नाम भी मांगे गए और उनके आधार पर निष्कर्ष निकाल करके हमारे प्रभारी महोदय ने लखनऊ भेज दिया है। हमें से किसी को पता भी नहीं, हमें ये पता है कि सबके नामों पर विचार हुआ और सबके विषय में एक संस्तुति की गई। तो अब प्रदेश निर्णय करेगा। महापौर का विषय वैसे भी बड़ा विषय होता है, वहाँ से जिसका भी नाम आएगा उसको सब लोग कंधों पर बिठा करके चुनाव लड़ाएंगे।
चुनाव लड़ेंगे। मुकेश जी, आपसे भी एक मेरा आ, सवाल है कि महापौर के तीन नाम नहीं मतलब सुझा पाए इतने लोग कि भाई ये कर दें या ये कर दें, क्या रहा, कितने नाम?
भारतीय जनता पार्टी में सब अपना में महापौर है, जो बनने वाला कोई ना कोई इसमें चौवन में से महापौर बनेगा। अरे वास्तव में पार्टी का जो प्रदेश नेतृत्व का निर्णय है, हमारे तो वहाँ पर जो मैंने तीन नाम भेज दिए, भेज चुके, निर्णय पार्टी जो निर्देश देगी उसको लड़ा देंगे।
लेकिन ये कह रहे हैं कि 25 नाम गए हैं तो कितने गए, बस आप ये तस्वीर साफ।
नहीं, नाम चौवन के चौवन गए, चौवन के चौवन गए, फिफ्टी फोर नाम अपने पास थे, सबके सब भेजे हमने। उसमें तीन।
ठीक है, ठीक है। तो देखिए स्क्रीनिंग कमेटी है, तमाम बातें कर रहे हैं। चूंकि चौवन दावेदार यहाँ महापौर पद के आए थे, कितने लोगों के नाम यहाँ से भेजे गए हैं उसको लेकर तस्वीर साफ नहीं कर रहे हैं, चूंकि महापौर का जो टिकट है वो लखनऊ से फाइनल होना है, लेकिन पार्षद में भी टेंशन कम नहीं है, खुद इस बात को मान के चल रहे हैं। अब देखना ये होगा कि 600 से ज़्यादा दावेदार जो यहाँ पार्षद पद के सामने आ रहे हैं उनमें से वो 90 लोग कौन होंगे जो यहाँ जो पार्षद का चुनाव है वो लड़ेंगे। और दूसरी बड़ी बात यह कि बीजेपी में कई ऐसे मुस्लिम दावेदार भी सामने आ रहे हैं जो कहीं ना कहीं बीजेपी को ज़रूर ये खुशी जाहिर कर रहे हैं कि अब मुस्लिमों में भी बीजेपी पैठ बनाती जा रही है, लेकिन जो बाकी दल हैं वो शायद कहीं ना कहीं उनकी टेंशन बढ़ी हुई है कि अगर इस तरीके से रहा तो क्या होगा। कुल मिलाकर देखा जाए मेरठ में चाहे महापौर की सीट का चुनाव हो चाहे पार्षदों को चुनाव हो, लेकिन सियासी घमासान यहां पर बड़ा होने जा रहा है। वीडियो जर्नलिस्ट सत्येंद्र सिंह के साथ सनुज शर्मा, ABP Ganga, मेरठ।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।